तो चलते हैं, शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है 250 ग्राम पनीर। उसको मैं इस तरह से स्क्वायर पीसेस में कट कर लेती हूँ। तो सारे पनीर को ऐसे कट करके रख लें। फिर हम डालेंगे पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल। इसको अच्छे से धुआँ निकलने तक गरम करेंगे। फिर उसको चारों तरफ़ से फैला लेंगे क्योंकि मेरी कढ़ाई नॉन स्टिकी नहीं है तो इससे नॉन स्टिकी हो जाती है और पनीर जब ऐड करेंगे तो वो चिपकेगी नहीं। तो आप भी ये ट्रिक अपना सकते हैं। फिर जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो सारे पनीर के पीसेस के अंदर ऐड कर देंगे। अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा तो हम इसको पलट करके दूसरी तरफ़ से ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ़ अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा तब हम इनको निकाल लेंगे। इस तरह से फ्राई करने से पनीर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर हम कुछ मसाले जैसे कि एक हरी इलायची, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, आधा सौंफ को अच्छे से दरदरा कूट लेंगे। फिर हम एक कढ़ाई में जो पनीर का जो तेल बचा हुआ था ना, वो डालेंगे एक चम्मच। उसके अंदर डालेंगे कुटे हुए मसाले, एक चम्मच जीरा। उसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे हम अपने प्याज। तीन बड़ा प्याज ऐड किया है मैंने। इसको हमें बिल्कुल भी बारीक नहीं काटना है, ना ही इनको पेस्ट बना के डालना है। फिर हम डालेंगे रफली चॉप किए हुए गार्लिक, आठ दस लहसुन की कलियाँ, तीन चार हरी मिर्ची, इन सबको कलर चेंज होने तक भुनना है। फिर इसके अंदर दो बड़े टमाटर ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से गल जाने तक भुनना है। इसकी कुकिंग को फास्ट करने के लिए इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच, और कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। फिर इन सबको भुनेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज और टमाटरों को हमें अच्छा सॉफ्ट होने तक इनको भुनना है। इनको भुनने में हमें छः से सात मिनट का समय लगेगा। इसको भुन करके अब हम निकाल लेंगे। पंखे के नीचे इसको ठंडा करेंगे और फिर इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। पेस्ट बनाते समय हमें इसमें पानी ऐड नहीं करना है। इसी में जो मॉइस्चर है उसी से ही एक अच्छा फ़ाइन पेस्ट बनके तैयार हो जाएगा। फिर कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे, फ़ौरन में लाल मिर्च डालेंगे और मैं यहाँ पे लाल मिर्च निकाल ले रही हूँ, मैं इसको बाद में डालूँगी ऊपर से। अब इस तेल में हम अपने पिसे हुए मसाले ऐड करेंगे। इनको अच्छे से तेल में मिलाएंगे। मसाले जब अच्छे से मिल जाएंगे तब हम इसके अंदर अपने मटर ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे फ्रोज़न मटर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप कच्चे मटर यूज़ कर रहे हैं तो उसको भी आप इस टाइम पे ऐड कर सकते हैं अगर वो सॉफ्ट हैं। अगर वो हार्ड हैं तो उनको पहले ही एक चम्मच ऑयल में हल्का सा नमक डाल के थोड़ा सॉफ्ट होने तक भून लें, फिर इस टाइम पे ऐड कर देंगे। अब इसको ढक करके पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे। उसके बाद उसका ढक्कन हटाएंगे और मसालों को थोड़ा सा मिलाएंगे। उसके बाद ऐड करेंगे अपने सूखे पिसे हुए मसाले, जैसे कि आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक। नमक हमने पहले भी ऐड किया है, इसलिए आप ज़रूरत के अनुसार ही नमक ऐड करें। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मसाले क्या है कि नीचे से चिपकेंगे तो हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी।
पानी मैं ग्राइंडिंग जार में डाल के उसमें जो थोड़ा सा पेस्ट बच गया है उसको मिक्स करके और फिर वही पानी इसमें ऐड करूँगी। फिर इसको अच्छे से चला लेंगे और फिर मटर के सॉफ्ट होने तक इनको हमें पकाना है। मसाले हमारे लगभग अच्छे से भुन चुके हैं, बस हमें मटर को थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पकाना है। तो इस टाइम पे हम छः से सात मिनट तक लो फ्लेम पे इन्हें ढक करके पकाएंगे। उसके बाद अब आप देख सकते हैं कि मसाले अच्छे से भुन गए हैं, मसालों की क्वांटिटी भी थोड़ी सी घट गई है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा चला करके इसके अंदर पानी ऐड करेंगे, क्योंकि मटर भी अब सॉफ्ट हो चुके हैं। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए, अब मटर को एक निकाल के देख लेंगे, इनको दबा के देखेंगे तो ये दब रहे हैं। तो अब हमारे मटर भी सॉफ्ट हो गए हैं, मसाले भी भुन गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी, या पानी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ऐड करें, आपको जितनी ग्रेवी बनानी है उस हिसाब से। मैं यहाँ पे एक गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। इसमें अच्छा सा बॉईल आने तक इसको हमें ऐसे ही हाई फ्लेम पे पकाना है। अच्छा सा जब वो बॉईल आ जाएगा, अब आप देखिए हमारे मसाले परफेक्टली पक गए हैं, कलर भी कितना अच्छा आया है, बॉईल भी हो गए हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे पनीर अपने फ्राइड किए हुए। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर दो मिनट तक ढक करके पकने के लिए छोड़ देंगे। ऐसा इसलिए करेंगे ताकि जो मसालों का जो फ्लेवर है वो पनीर के अंदर भी ऐड हो जाए। अब दो मिनट बाद हम ढक्कन हटाएंगे। अब लीजिए हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया, बहुत ही अच्छी खुशबू और बहुत ही अच्छा फ्लेवर के साथ ही सब्ज़ी बनके तैयार हुई है।
अब हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार है। हम इसमें कसूरी मेथी को हथेलियों के बीच में रब करके इसके अंदर ऐड करेंगे और सब्जियों को अच्छे से चला लेंगे। बस अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है, इसको हम निकाल करके सर्व कर लेंगे। तो आपने देखा, अगर हमारे पास क्रीम, दूध, दही, गरम मसाला अगर ना भी हो तब भी हम बहुत अच्छी सब्ज़ी बना करके तैयार कर सकते हैं।
अब मैं यहाँ गार्निशिंग के लिए जो मैंने लाल मिर्ची फ्राई करके रखी थी उसको ऊपर से रख दूँगी और थोड़े से पुदीना पत्ती। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की रेसिपी। आपको अगर पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.